करनाल के बैंकों बढ़ोदा नमस्ते चौक के समीब बुधवार की रात को अचानक आग लग गई जिसमें बैंक का सारा समान जलकर राख हो गया इस आगजनी में बैंक के बाहर गेट पर लगा एटीम भी जल गया मौके पर फायर बिग्रेड की कई गाड़ियों ने पहुंच कर आग पर काबू पाया मौके पर बैंक के अधिकारियों ने जनकारी देते हुए बताया कि बैंक की शाखा में बैंक के कागजात रखे होते हैं जबकि कैश का अच शाखा से कोई लेना देना नहीं है उन्होंने कहा कि आगजनी में बड़ी संख्या में कीमती समान जलकर राख हो गया जिसकी सूचना बैंक के उचाधिकारे को दे दी गई है इस मौके पर संबंदित पुलिस थाना के अधिकारी वा करमचारी मौके पर पहुंचे और स्थीती का जायजा लिया उन्होंने बताया कि उनको जैसे ही सूचना मिली थी वह मौके पर पहुंचे लगभग 30 मिनट के क्रीब समय में आग पर काबू पालिया गया इस आगजनी से आसपास के दुकानदारों में डर का महल व्याप्त है हो सकता था कि एह दुकाने भी आग की चपेट में आ सकती थी फिलहाल मौके पर पुलिसवारा शाक्षे जुटा कर जाच की जा रही है देरा थुई इस आगजनी की घटना में बैंक के जरूरी कागजात भी जलकर राक हो गए फिलहाल आग लगने के कारणों का पता नहीं चल पाया है अंताजा लगाया जा रहा है कि आग भारी गर्मी के चलते बिजली के शौर्ट सर्किट से हो सकती है तो तो ताहीं पर कॉंच दिगा थे जागा थे जा रही है यह जाए ज़ाए बार इसके बारे में आप एसे हुआए कि दस के पाच मीट पर हमें सुचना है मिली थी कि बैंक अप बनाव फायर हो ही है और हमें तुरन्त दो गाड़ीया है इसके लिए मुझ कर दी थी टाइम मोके बरी आकर देखा तो इसके बाद इसके बाद सेटर जैसे को लगा तराक भुजा रहा थी और हमारे स्टाफ ने मिलके काम करके असाब कंट्रोल कर लिया कोई जान माल की आनी नहीं इसके माल की तो ह तो आप करनाल से सर्थ क्या नाम से रखना राम कमार थैंक यू